हे गाइस, आज हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत एक छोटे से स्टॉक के बारे में जिसका शेयर का प्राइस अभी आपके सामने है थर्टी एट रुपीज़ के आसपास और ऊपर से फिफ्टीन परसेंट का तेजी आप लोगों को देखने को मिला है। लगभग कुछ दिनों के अंदर ये ट्वेंटी रुपीज़ का शेयर फोर्टी में कन्वर्ट हो चुका है। क्यों? क्योंकि केवल एक ही रीज़न है, LIC इंटरेस्टेड है यहाँ पर अपना इन्वेस्टमेंट जमाए रखने के लिए। इन्वेस्टमेंट यहाँ पर करना चाहता है कौन? LIC करना चाहता है, लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन। लगभग थर्टी रुपीज़ का स्टॉक है, फोर्टी रुपीज़ का स्टॉक है और यहाँ पर माल खरीदना चाहता है, वो भी कितना, फिफ्टी परसेंट से भी ज़्यादा। समझ लीजिए भाई, आईडीबीआई बैंक में खरीदने वाली है, हो सकती है कि अच्छा खासा मुनाफा दे और आपको बहुत बड़ा मुनाफा भी दे सकता है। तो मैं आपको यहाँ पर प्रॉपर तरीके से बताऊंगा कितना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया गया है और आगे क्या होने वाला है। तो सबसे पहले तो आप यहाँ पर देख सकते हैं लगभग आज के डेट में 15% का तेज़ी देखने को मिल रहा है। Market यहाँ पर देख सकते हैं ओपन कब हुआ था, लगभग 35.80 के आसपास ओपन हुआ था और हाईएस्ट कहाँ तक गया था, लगभग यहाँ देख सकते हैं 39.70, मतलब कि यहाँ पर 40 रुपीज़ हो चुका था। लगभग 30 रुपीज़ का स्टॉक में अगर 4 रुपीज़ का तेज़ी आता है तो सोच लीजिए आराम से काफ़ी बड़ा आपको तेज़ी देखने को मिल जाएगा। और हालांकि यहाँ पर खरीदने वाले लोग थोड़ा सा यहाँ पर जो है आज माल बेच के निकलने की कोशिश किए हैं, ये इस वजह से क्योंकि बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि बहुत जल्द प्रॉफिट लेके निकलना चाहते हैं। लेकिन यहाँ पर देखोगे तो लगभग twenty one point five four percent के आसपास ही लोगों ने यहाँ पर हिस्सेदारी बढ़ाई है या इंटरेस्टेड है यहाँ पर ये स्टॉक में खरीदने के लिए। अब यहाँ पर देख सकते हैं आज के रेट में ये खबर आई है जहाँ पर बताया गया कि 10% यहाँ पर आपको जंप देखने को मिला। ये मॉर्निंग में बताया जा रहा था क्योंकि आईडीबीआई का जो शेयर है वे 10% अप, यहाँ पर एक न्यूज़ रिपोर्ट आया था। देखिए जो भी बताया जा रहा है आपको रिपोर्ट में बताया जा रहा है। यहाँ पर आपको बताया गया था कि life insurance corporation of India LIC ने यहाँ पर which hold 51% stake in IDBI bank में, मतलब 51% स्टेक तो है। और ऊपर से देख सकते हैं keen to divest its stake, मतलब यहाँ पर और भी ज़्यादा इंटरेस्टेड है और इसको मतलब वांटेडली यहाँ पर और कुछ करना चाहता है, स्टेक को बढ़ाना चाहता है या यहाँ पर ये बने रहना चाहता है, क्योंकि गवर्नमेंट जो है यहाँ पर अपनी स्टेक को सेल करना चाहती है और LIC अपने हाथ बढ़ा सकता है। और यहाँ पर देख लीजिए IDBI bank surge 12% as government seek CCEA approval to pare stake in bank, मतलब गवर्नमेंट अपनी स्टेक यहाँ पर रिड्यूस करने वाली है और LIC अपना इंटरेस्ट दिखा रहा है। अब हो सकता है कि भाई गवर्नमेंट बेच देती है। देखिए गवर्नमेंट हर एक चीज़ को प्राइवेटाइजेशन करना चाहती है, ये खबर कब की आ चुकी है। और LIC IPO भी लाने वाला है, इन्वेस्टमेंट भी बढ़ाने वाला है और आईपीओ में भी आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट होने वाला है। आप देखिए डेट कोई बताया नहीं गया कि भाई आईपीओ कब आने वाला है, लेकिन आने वाला है, इतना याद रखिएगा। और आप देख सकते हैं इतने छोटे से स्टॉक में देखिए बैंकिंग सेक्टर में बहुत ज़्यादा वीकनेस देखने को मिलती है, बहुत ज़्यादा वीकनेस देखने को मिलती है। लेकिन कुछ ऐसे भी बैंक है, अगर आप अभी देखोगे तो कोटक बैंक के जो हेड है वो बताना चाहते हैं कि अभी इन्वेस्टमेंट करना सही होगा कोटक बैंक जैसे में। अब आपको पता होगा कोटक बैंक बहुत मल्टीबैगर स्टॉक है। अब ये छोटे से स्टॉक में अगर देखेगा तो कई बार अपर सर्किट आ चुका, मतलब लोगों को खरीदने का मौका ही नहीं मिलता। यहाँ पर आप खुद ही देख सकते हैं ये अपर सर्किट है, ये अपर सर्किट है, लोगों को यहाँ पर चांस मिला क्या खरीदने के लिए? नहीं मिला। शेयर कितने में था? लगभग 33 के आसपास था और आज आके देखिए तो 40 रुपीज़ के आसपास है। देखिए छोटा स्टॉक है, मैं आपको बोलूँगा स्टॉक छोटा है क्वांटिटी ज़्यादा खरीद सकते हैं, लेकिन एक रुपया यहाँ पर अगर आपको मूवमेंट दिखा दिखाई देगा, मतलब मान लीजिए टू या थ्री परसेंट आप लोग को ईजिली यहाँ पर मूवमेंट देखने को मिल जाएगा, लगभग वन रुपीज़ में। तो छोटा स्टॉक है, पैसा लोग बड़ा लगा सकते हैं यहाँ पर। और ये जो भी आपको सर्किट देखने को मिला लगभग ये फाइव डेज़ का, अभी मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर, ये तो बहुत छोटे छोटे सर्किट है, अगर मैं आपको सिक्स मंथ में दिखाता हूँ तो यहाँ पर देख लीजिए, ये जो सर्किट था डायरेक्ट अपर सर्किट ही था, लोगों को खरीदने का मौका ही नहीं मिला यहाँ पर। तब इसका प्राइस लगभग ट्वेंटी रुपीज़ के आसपास हुआ करता था, ओनली ट्वेंटी रुपीज़ के आसपास हुआ करता था। सोच लीजिए इतना छोटा सा स्टॉक, केवल ट्वेंटी रुपीज़ का स्टॉक आज के डेट में फोर्टी रुपीज़ हो चुका है और ऊपर से ये LIC के साथ भी है, तो अच्छा खासा मुनाफा देने का चांस है। और हालांकि अगर कंपनी के बारे में बात करते हैं, अगर आप इसका बुक वैल्यू देखना चाहते हो, वैल्यू देखना चाहते हो तो यहाँ पर देख लीजिए लगभग थर्टी थ्री के आसपास है। मतलब कंपनी के पास जितना ज़्यादा असेट है तो इसका थर्टी थ्री के आसपास है और शेयर का प्राइस भी लगभग अभी फोर्टी के आसपास है, मतलब थर्टी थ्री से भी वो जंप मारना स्टार्ट किया। तो मैं आपको बोलूँगा ये अराउंड अपने बुक वैल्यू के आसपास ही ट्रेड कर रहा है। अब देखिए बहुत बड़े लो, बड़े लोग जो है यहाँ पर क्यों ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करने के लिए तैयार है, क्योंकि ये बैंक पूरी तरीके से डाउन आ चुका है, अब इससे ज़्यादा लोअर सर्किट ये नहीं लगा सकता। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड कुछ है ही नहीं यहाँ पर। रिटर्न ऑन इक्विटी मतलब आप जो भी इन्वेस्ट करते हो उस पर कुछ भी आपको रिटर्न यहाँ नहीं दे रहा, हालांकि नेगेटिव में जा रहा, क्योंकि लास्ट फाइव ईयर से देखोगे तो बैंक का जो ग्राफ है केवल डाउन ही डाउन आप लोगों को दिखाई देगा, केवल डाउन ही डाउन दिखाई दे रहा। लेकिन हाँ, ये अब लोअर जो साइड है ना, ये लोअर साइड बहुत कम बचा है जो डाउन साइड है, लेकिन कंपनी के पास फेस वैल्यू लगभग दस रुपये के आसपास है, जो कि सही है, दस रुपये के आसपास सही है। अब देखिए ये बैंक के ऊपर ज़्यादा ज़्यादा फोकस क्यों किया जा रहा है, लेकिन यहाँ पर देखोगे पेयर कंपैरिजन में तो यहाँ जितने भी है अच्छे अच्छे सॉलिड और स्ट्रॉन्ग बैंक आते हैं। सबसे पहले यहाँ देख लीजिए H D F C bank है, आई सी आई सी, ये दोनों अच्छे बैंक हैं। आई सी आई सी भी बहुत अच्छा है, कोटक तो आपको पता ही होगा कि पहले बहुत अच्छी बैंक थी, अब मल्टीबैगर भी है। एक्सिस बैंक थोड़ा बहुत नखड़ा करता है, लेकिन हाँ ये निफ्टी फिफ्टी का स्टॉक है। अब देख लीजिए बंधन बैंक ऊपर नीचे जाते रहता है, उसके साथ साथ अगर नीचे में देखेंगे तो सेवन्थ पोजीशन में जो है वो I D B I bank है, I D B I bank है। अब देखिए गवर्नमेंट के पास टोटल ट्वेल्व बैंक है, ट्वेल्व में से वो सिक्स क्या करना चाहती है, सेल करना चाहती है, मर्ज करना चाहती है, सेल आउट करना चाहती है। लेकिन ये बैंक जो है उतने में से बहुत सारे बैंकिंग सेक्टर में से बहुत सारे ऐसे बैंक है जो लॉस लॉस केवल लॉस ही आपको देते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी स्ट्रॉन्ग होते हैं जो अंडर वैल्यूड होते हैं, वहाँ पर हमें ध्यान देना चाहिए। और कंपनी के पास रिजर्व भी है। देखिए एक्स्ट्रा प्रोडक्शन के लिए आपको रिजर्व चाहिए ही चाहिए होता है। 2015 में 22 के आसपास था, 2016 में 26 हुआ, फिर 21, 18, 30 हो गया। मतलब कंपनी ने लगभग कितना था, 22 के आसपास था, फिर 26 हुआ और इंप्रूव करना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर गिरावट हो चुका था 2017 में। लेकिन कंपनी ने उतनी तेजी के साथ यहाँ पर बाउंस बैक मारा 2019 में, और अभी तो आपको पता है कि सिचुएशन थोड़ा बहुत ख़राब है, लेकिन कंपनी अपने पास रिजर्व अच्छा खासा रखना चाहती है क्योंकि आने वाले दिनों में ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो। लेकिन फिर भी कंपनी के पास बोरिंग भी है। देखिए कुछ ना कुछ आपको नेगेटिव पॉइंट भी आपको देखने को मिल जाएंगे, क्योंकि सारे कंपनी में आप लोग को एक जैसा देखने को नहीं मिलेगा, कुछ ऐसी चीज़ें भी होती है जो स्टॉक को नीचे लेके जाती है, नेगेटिविटी। तो यहाँ पर अगर आप बोरिंग देखोगे तो इसमें भी लगभग काफ़ी ज़्यादा दिखाई देता है, लेकिन हाँ बाकी बैंकों की मात्रा में थोड़ा यहाँ आपको सॉलिड रिटर्न देखने को मिल सकता है।
अब यहाँ पर अगर आप देखोगे प्रमोटर्स की हिस्सेदारी तो पहले कितना था, 85 था, फिर यहाँ पर 2018 में लगभग 50 के आसपास हो चुका था, 50 हाफ हो चुका था, जो सही था 50 के आसपास। लेकिन धीरे धीरे 50 से यहाँ देख लीजिए जंप कितना हुआ था, तो 97। भाई कंपनी अपने पास 100% स्टेक कैसे रख सकती है? सेबी के हिसाब से 75% ही रख सकते हैं। अभी देखिए कुछ हो सकता है, पता नहीं, गवर्नमेंट बेचने की तैयारी में है, ये तो आप लोग को पता है, गवर्नमेंट बेचना भी चाहती है और LIC खरीदना भी चाहता। तो इस वजह से मुझे लगता है कि ये एक सॉलिड रिटर्न देने की कंपनी हो सकती है आने वाले दिनों में। अब अगर आप देखो तो पब्लिक के पास काफ़ी कम मात्रा में स्टॉक बचा है पब्लिक के पास, क्योंकि पब्लिक के पास कुछ है ही नहीं, लगभग 2% के आसपास, 2% भी नहीं है पूरी तरीके से, 1.74 के आसपास है। अब देखिए ये जो न्यूज़ है मतलब तेज़ी से फैल रही है। देखिए आप इसको न्यूज़ मानो या रिपोर्ट मानो, चाहे जो भी, लगभग 7 घंटे पहले, 3 घंटे पहले और भी पहले आई है। यहाँ पर अगर आप देखो तो मतलब 2 घंटे पहले भी, तो ये जितना है ये यहाँ देख सकते हो IDBI बैंक के बारे में ही बताया जा रहा। देख लीजिए यहाँ पर, मतलब ये जो भी आपको बताया जा रहा रिपोर्ट में बताया जा रहा। अगर LIC यहाँ पर खरीद लेता है, यहाँ पर देखिए अगर LIC यहाँ पर खरीद लेता तो मुझे लगता है कि एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है स्टॉक में पैसा बनाने के लिए। स्टॉक में अच्छा अपॉर्चुनिटी है क्योंकि बैंकिंग सेक्टर में ज़्यादा से ज़्यादा आपको वीकनेस देखने को मिलता है और LIC देखिए मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में और स्ट्रांग बन सकता है। IPO लाने से गवर्नमेंट का भी सपोर्ट है चारों तरफ से। तो देखिए मैं आपको बोलूँगा आप भी एक बार सही से चेक कर लो, हो सकता है कि आने वाले दिनों में कोई और नई खबर आ जाए या कुछ और हो सकता है कि यहाँ पर ऐड हो जाए गवर्नमेंट या LIC की तरफ से कोई और अगर न्यू चीज़ आती है तो वो भी मैं आप लोगों को बता दूंगा न्यू थिंग। इसके बारे में थोड़ा सा और डीप में एनालाइज करना पड़ेगा, तो आप भी चेक कर सकते हो क्या सही है क्या गलत है। देखिए छोटा सा स्टॉक है, फोर्टी रुपीज़ का स्टॉक है, अगर आप हंड्रेड क्वांटिटी भी खरीद के रख दोगे तो दिक्कत की कोई बात नहीं है, बस खरीद के भूल जाओ, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर बन जाएगा तो अच्छा खासा बन जाएगा, वैसे भी नहीं जाएगा तो हंड्रेड क्वांटिटी है, कोई बड़ी बात नहीं है, लगभग फोर्टी रुपीज़ का स्टॉक ही रहेगा, सही है। और अगर आप स्टॉक Market में नए हो, अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हो तो एंजल ब्रोकिंग में अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हो बिल्कुल फ्री में। देखिए अगर आपको फ्री में दिया जा रहा है तो डीमेट अकाउंट के साथ साथ आप लोग को धीरे धीरे नॉलेज भी मिलना स्टार्ट हो जाएगा। वैसे भी एंजल जीरोधा जैसे जो प्लेटफॉर्म है ये अच्छे वाले प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप और आपका पैसा दोनों सेफ है। यहाँ पर एक ग्रुप है जहाँ पर आपको बताया जाता है क्या खरीदना है, नहीं खरीदना है, क्या बेचना है, नहीं बेचना है, intraday, future, option, short term, long term, ये सब कुछ आपको बताया जाता है। तो डीमेट अकाउंट फ्री में, डिलीवरी चार्जेस फ्री में, ये एंजल का ग्रुप है। आपको एंजल वाले को इन्फॉर्म करना पड़ेगा ऐड होने के लिए वहाँ पर ग्रुप में, वो आपको निफ्टी, बैंक निफ्टी वगैरह का नॉलेज दिया जाएगा। केवल ट्वेंटी रुपीज़ आपसे लिया जाता है, वो भी इंट्राडे ट्रेड में जो हर जगह लगता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक आप लोगों को दिया गया है।